नमस्कार दोस्तों मैं हूं बिटु कुमार और मेरे युटु चनल में आप लोग का स्वागत है आज लाइब डिवेट रखा गया है एनाश डिलेट को लेकर बहु सारे सिच्छा गन आज मौजूद हैं इस लाइब डिवेट में और ये पहली बार हो रहा है नया साल पर हो र सब्सक्राइब जो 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 लाइब सेशन देख रहे हैं सबसे पहले वो लिंक को ग्रूप में सेयर कर दें ताकि जितने भी से चक अभियरती हैं वो जूड सके अपने बात जो परसान है वो अपना कोशन कर सके इसमें मुद्दा है सुप्रिम को लेकर पपु सर सुप्रिम कोट जा रहे हैं उसको लेकर है उस पर डिपेट करेंगे कल पच्छम मंगाल के कौसिक हैं वो कोशन उठाये थे पपु सर पर उनका जवाब देंगे वो और भी बहुत कुछ बाते इस वीडियो में रखने वाले हैं तो जो लोग जूड़े हुए हैं पर एक बार टाइम देते हैं अभी लेट होगा शुरू करने में तो लोग लिंक को सेर कर दें टेलिग्राम ग्रूप पर वाट्सप ग्रूप पर जो जो गूरूप बना हुआ है ताकि सभी लोग जूड़ सकें पहले सब लोग से बारी-बारी से ले ले लेते हैं कॉमेंट नमस्कार पापु सर बताईए साल पे सवापनापना भ्यू दीजिए नमस्कार बिटु सर देखिए कुछ देखिए जब भी कोई अच्छा काम होने जाता है ना जी सर कोई न कोई अध्रिस सक्तियां उसमें टांग अड़ाने का पर्यास करता है कि ताकि वो काम सफल नहीं ह हमेशा होते आ रहा है जब हमारा देश भी आजाद हो रहा था उस समय भी कई लोग इसी तरह कर लोग जो थे वो जो है हस्त छेपन किये थे जिसके बज़े से जाके इतना देश देश हमारा आजाद हो गया होता तो हमारा यह कहना है कि कुछ लोग हमारे जो उत्राखंड के जो लोग मामला को देख रहे थे जो मामला को फसाद दिये अब वोही लोगा-ईसा चाल चल ला कि किसने किसे वीडियो ऑडियो जारी करवा रहा है कि भाई पपुजी जो काम कर रहे है वो बिलकुल गलत काम है वो जो है पाले तो एक लोग आफवाह फैला दिया कि सिर्फ नियोजी सी चक को लेके ये उनको बचाने के लिए खाली काम कर रहे हैं बाके को छोड़ दी हैं उच दिन पहले ये आफवाह उड़ाया अभी एक लड़का क्या नाम है उसका कॉसिक क्या है उसका जो भी नाम है उससे जारी करवा रहा है कि नहीं जो भी है कि पपुजी जो है जो है वो तरीके से नहीं कर रहे हैं सुप्रिम कोट जा रहे हैं तो जाएंगे तो कुछ नहीं होगा हार जाएंगे इस तरह का आफवाह लोगों को दिमाग में फैला रहा है अच्छा कोई बचारा जो कानू का इस तरह से ऑडियो जारी कर रहा है छल्कि उसका तो हमें पता नहीं मिल रहा है पता मिलेगा तो उस पर हम तुरंथ पहले मुकातमा करेंगे तो हमारा नाम लेकर पुटा-पुटा वाँ प्हला रहा है और उप लगा रहा है ज़्राएं का पता हम लोग लोग एक ठा करने क सब्सक्राइब कर दिए तो ठीक रहेगा हाँ बहुत सारे अभ्याति पर्षान है कि जो पप्पु सर सुप्रीम कोट में केस कर रहे हैं उसे फायदा से बिहार वाले को होगा अधर अश्टेट को नहीं होगा इस परत दरपरत अभी हम सारा इक बात को आपका लेंगे और सारा बात को हम प्रयास करेंगे कि क्लियर हो जाए देखे तर बिहार में बिहार का तो बहुत बड़ा योगदान हमेशा से रहा है देशाजा होने से लेके कोई बड़ा काम करने में बिहार अग्रीनी जो है ना आगे चलके भूम का निभाती है और यहां कि जितने भी लोग है वह अग्रेसिव हैं चीजों को समझते हैं गंभीर हैं और हमारा बात भी मानते हैं हम जिस रास्ते से लेके चलते हैं उस रास्ते से चलने का परियास करते हैं और एक मत यदि हो यदि कोई गलत डिसिजन भी लो हो गया लेकिन आप एक साथ रहेंगे ना तो आप बिजय पालेंगे लेकिन जब फूत हो जाएगा ना ताब बिजय इससे उत्राखंड में क्या वह फूत होने का नतीजा हुआ कि भाई बिजय नहीं मिल कोई भी व्यक्ति आपस में राज सलाई नहीं लिया कोई राज चाहा मदद करने के लिए मदद नहीं लिया लोग घमंड में रहा कि भाई हम जीत दिला देंगे फसा दिया आज कि टाइम में पुरा देश फसा हुआ है क्यों फसा हुआ है तो भाई कुछ लोगों के गलती अंग ने करन पूरा देश जो है ना खूड की आशो रहा है अच्छा ठीक है आरोप लगाना ठीक है हम आरोप नहीं लगाते हैं लोगों को बुरा लाएगा मुख जो बाते हैं हमको ये कहना है कि जो भी गलतियां हो गई वान की छिले की ठीक है सुपरिम कोट में गए आप लोगों ने कई गूट ने मिलके, वहां पे पर्यास किया, सफलता नहीं मिली ठीक है, अलग-अलग गूट बनके यह लोग गये थे, सफलता नहीं मिली, लेकिन अब जो हो गया, सो हो गया, अब आगे इसको कैसे ठीक किया जाएगा, अब इसमें बात होनी चाहिए ना, जो घा किसी कोन से हमाल लेते हैं लेकिन अब करें सफलता मिलेगा सफलता मिलने के लिए हमको तो पर्यास करना चाहिए क्योंकि डिगरी चौदा लाख लोग किये हैं जिसमें जो नौकरी में हैं और जिनकी नौकरियां हो गई है उनको रिजार्ट परकासित नहीं किया गया है सबसे अब इसका निदान कैसे होगा तो निदान के लिए हम लोगों ने दिल्ली गए दिल्ली में जाके हम लोग अलग अलग तरह से पर्यास किये सांसुदों से मिले सिच्छा मंत्री से मिलने का पर्यास किये आपको पता ही है सिच्छा मंत्री क्यों नहीं मिले हमने हर एक तरह से पर्यास किया भीहार के सांसुदों से मिलने का पर् तो मुझे पता है कि हमको न्याय जल्दी नहीं मिलेगा तो अब क्या होगा उसके करें दूसरा रिभ्यू होने का परवल समभावनारduc लुसेंटानाई कोई हुट बाखी हम आगे बात करते हैं एक रास्ता दो रास्ता यह है कि हम रेविव में जाएं दूसरा रास्ता है कि अब जो जो राज को मना कर रहा है कि सहाब आपकी नौकरी नहीं होगी आप लिजिवल नहीं है वह राज स्वतंत रूप से फिर से सुप्रीम कोट में जाए और अपना वहाँ बात रखे कि सर हम हमारा डिगरी यह है उस समय जो बहस होई जो उत्राखंड के परिफेक्ष में बहस होई उन्होंने आपको ठीक से नहीं बता पाया बात यह है अक्चुल में यदि दो तीन राज पाच राज यदि मिल के एक साथ जाए तो और केस मजबूत होगा हो सकता है कि आपको दूसरा बेंच मिल जाए हो सकता है कि तिरफल बेंच मिल जाए आपको क्योंकि दो तीन राज जब आप मिल के जाएंगे तो जो senior बकील है वो माननिय चीफ जस्टिस से अपील कर सकते हैं कि हुजूर यह मामला बहुत गंभीर है इसको तिरपल बेंच में तांसपर कर दिया जाए तो हो सकता है कि आपको कई मामला में तिरपल बेंच मिल जाए हम परियास हम यह नहीं दावा कर रहे हैं कि भाई जिस बेंच में हमारा मामला था उस बेंच में नहीं जाएगा संभावना है कि उसी बेंच में जाए लेकिन यदि हम बड़े बकील के साथ जाएंगे और दो ती जो का पैनल नहीं रहेगा ये भी संभावना है सम बड़े बकील के साथ हम लोग जाएंगे तो बहुत कुछ संभावना बदल जाएगी तो हम लोग तो परियास कर रहे हैं कि भाई सारे लोग जैसे बिहार के जो हमारे सप्लिमेंटरी जिनका रुका है में जिनका रियल्ट आया है रियल्ट पैंडिंग हो गया है उनका रियल्ट परकासित नहीं किया है के भी सक्ती है उसके बाद आसाम के जो आप हैर सिधिति में हम आपके साथ जूड़ना चाहते हैं लोग जूड़ विरे हैं मद पर्दित के साथ ही आचा तो अभी जारखांड में भी बहाली आने वाली है वहां पर भी उन लोग को पता है कि यह तो यदि तीन चार राज पांच राज मिलके हम एक केस ड्राफ्टिंग करते हैं उसी इसमें सारा केस करा देते हैं और वहां जाते हैं और कहते हैं कि हो सकते हैं हमारा डिगरी फिर समान हो जाएगा एक राश्ता यह है काई लोग का कहना है कि जैसे लड़ाका का आओडियो हमको भेजा था हम सुन रहे थे बोला था कि हम जाएंगे हाइगे हाई कोट में जाना चाहिए आप हाइगोट में जाएंगे तो यह कॉमन सेंस की बा सुप्रिम कोट से हाइगोट को डर नहीं है क्या एक बड़ा नयाले ने आदेश दिया सर्वोच नयाले ने आदेश दिया तो पतना हाई कोट या कोई हाग कोट का है छमता कि भाई वो उनके आदेश को पलन ना करे एक मिनुट में को जैज्जमेंट को दिखाएगा और एक सेकंडरी भी ने लाएगा पहले हैरी में केस डिस में हो जाएगा तुरन डिस में हो जाएगा तो अधी हम हम यदी हाई कोट दिन्या देदे तो हमना दहिना गटा काट के आपको दे देंगे कि कानूनी समझ ना हो तो बिना मतलब का ज्यान नहीं बाटना चाहिए हम लोग को नहीं समझ में आता है तो चुप रहते हैं बिना बकिल के राई लिये हुए कोई भी information किसी को नहीं देते हैं आप किसी को information दे रहे हैं उसको फासा रहे हैं कौन हाइब है जो जित हमको दिला देगा सुप्रिम कोट के आदेश के बाद सुप्रिम कोट में का दिया 28 तारीक होता है राज में कोई आध्य just there तो सारे अपने तक सीवित रहता है उस राज का डिसीजन लेकर दूसरी लाग लेता है सुप्रीम कोट कर देश हाई कोड उसकर है लोग लाव ले है तो आपकी नुक्ति तो हाई कोट का छमता है इसकी सुप्रीम कोट के बात को नहीं माने यह एदम असंभब बात है कौमन छोटा सा भी एक छोटा बच्चा पांच सल का बच्चा भी यहां बात समझ में आएगा जो सर्वोच नियाले है के इतर कैसे हो जाएगा हाई कोट हम आचा जो जो हाई कोट में जाएगा वह डिस्मिस कराएगा उतना दाग और हमको लगेगा और हमारा जो असीहाख निया कि हुआ से पल्टेंगे तो फिर क्या मैसे जाएगा हाई कोट में और समझ यह कोई आदेश दे दिया कि यह आदेश लागू होगा उसका निचला अधिकारी उस आदेश को परन कर रहा है फिर आप जाएएगा पूपर का अधिकारी के पास काने के लिए हम से गलती हो गया तमाम तरह क तो एक वर वादेश दे दिया जो अधिकारी है यह निचला न्याले है उसको मान लिया तो फिर वो कैसे जस्टिफाइगा इसका मतलब निचला न्याले को फिर दो सिठार आएगा वो हैसला बतल के तो जो जो सुप्रीम कोट मामला लेकर जाएगा जो जो हां पे डिसमिस कर आएगा वो हमारे लिए सरदर्द होगा और सुप्रीम कोट में जो हम लोग जा रहे हैं तो हमारा जो है ना पूरा काम खराब करेगा तो हमारा यह कहना है कि हम कोई भी काम कर रहे हैं तो आप समझ के बकील से बुझ के दोस्तियार से पूछ के आप समर्थन की जो नहीं समर्थन करते हैं वो चुप रही है जो हला कर रहा है वहां है उसको उसको टॉपन हो रहा है उनके पंड जा रहा है अरे तो फंड जा रहा है न्याई की निन फंड माग रहे हैं अब हम जिते हुए तो कहा किसे हम कर रहे हा आपको दे दो एक रुपईया जब हारे हैं तो भाई आप हमको बहुत बड़ा फंड कावा सकता है अब दूसरे हम आपको अभी असपर सुप से बतायते हैं कि दूसरे राज का भी पर्टिशन बना को तो दस आदमी भी नहीं बना होगा सिर्फ इनक्वाइरी हो रही है कि सर जा रहे हैं सर जा रहे हैं हम जो पूसर तो हम अभी भी असपर्ट करना चाहते हैं कि फंड होगा भया तो हम जाएंगे न्याले नहीं होगा तो नहीं जाएंगे जब तक 2000 पर्टिशनर हमको नहीं मिलेगा ओलेडिया से, बिहार में हमको पता है कि हम एक 1000 पर्टिशनर बिहार से ही कर लेगे, जब तक नहीं मिलेगा 2000 हम नियाले में सुप्रिम कोर्ट में नहीं जाएंगे, हमने सब बात पता कर लिया है, सब कुछ कर लिया है, लेकिन हम हार मिले हम हमेशा दो प्लान रखते हैं ए और बी ए नहीं सफलोगा तो वह सारा प्लान करके हम वहां जा रहे हैं कि भाई पहले तो कट जूड हैं लोग कोई रखा गया जुड़िये लोग बड़ा ज्यादा न्याए इतना महगा है तो हम और भारतिय लोग चमडी उधेर रहा है तो क्या करें हम तो कम सब्लॉग विचार रखाता लग भात को नहीं रख पाए अब फिर से हम वही काम करें तो फिर हम हार जाएंगे क्या फाइदा होगा तो हमारा ये कहना है कि जो काम हम कर रहे हैं निवेदन पूरबा का हाँ जुड़के बिंती आप लोग हमें सहयोग किजिए रहे हैं और सहयोग नहीं कर सकते हैं तो छूप रही है मेरा मतलम का आंगुली मत किया की जिए दियेगा तो पुरा देश इसमें सबसे पहले को नमस्कार और यह सिक्षक साथी है उन सबों को नमस्कार और नए साल की मुबारक बाद सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूं कि मैं रोतास जिले से हूं और मैं अभी नियोजीत सिक्षक के रूप में कारेगर्णत हूं सबसे पहले मैं यह कहना चाहता हूं कि इस केस को हम लोग काफी पपु सर के साथ हम लोग स्टाटिंग दौर से जुड़े हुए हैं जब पटना गये थे गांधी मैदान जाते थे हम लोग और रोतास जिले का मैं जिला ध्यक्ष भी रह चुका हूं जहां से यहां से पर मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि आखिर हम लोग कोट क्यों जा रहे हैं और कोट की आउसकता क्यों है सबसे पहले जो है वो अभी हार चुका है हमारे पास खोने के लिए कुछ भी नहीं हमारे पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है चुकि हम सुप्रीम कोट में सिकस्त खा चुके है वजह जो भी हो तो एनाइस को जीतने के लिए दो चीज़ इंपोर्टेंट है पहला या तो आप कोट जाएए या फिर पॉल्टिकल प्रेशर बनाएए आपने पॉल्टिकल प्रेशर बना के देख लिए और पॉल्टिकल प्रेशर बनाने के लिए लोग तंतर मे भीर तंतर बहुत जुरूरत होता है आप पटना में कम से कम अगर 1000 आदमी को बुलाइए तो आपको 200 आदमी नहीं आने वाला है तो आप तो यह जान लिजे कि आपके पास भीर तंतर नहीं है साफ और सपाट बनते हैं और बात नहीं कि सरकार पर प्रेसर बनाना तो सरकार पर इतनी आसानी से प्रेसर नहीं बन सकती है उसके लिए आपको भीर तंतर तो दिखाना पड़ेगा और उसके बाद हम हमारे पास यहीं मौका बनता है कि हम कोट जाए अब कोट जाए तो कोट की तरने परक्रिया तीन है एक जिला जज कोट भी है एक पटना हाई कोट भी है औ तो बेटा उसको काट नहीं सकता है उसके अधिकार छेत्र से बाहर है तो पहली बात कि जो लोग कह रहे हैं कि हम पटना हाई कोट में जाएंगे वह तो महामुर्ख है हमको लगता है को सिक्षक बनने के काबिल नहीं है तो आपने थोड़ी भी समस्दारी होनी चाहिए कि ज कुछ भी नहीं कर सकता है और बुरा से बुरा इस हिति आपको कर सकता है यह कर सकता है अच्छा कभी नहीं करें तो हमारे पास है कि पोल्टिकल प्लेशर हमने बना के देख चुका उससे कोई परभाव अभी तक गवर्मेंट को नहीं पड़ा है पाइडल बात यहीं है जो तो गवज़ेट को किसी रूप में दिखाई दे रहा है या उसकी शीट जो है लोस नहीं हो रहे हैं अभी हाल ही में ट्रक यूनियन जो है हळताल किया था आप ध्यान दिये होंगे उस समय हम लोग लोग अधना देखें थे तो उसमें आपको क्या चीज़ दिखा सरकार घुटने पर क्यों आई सरकार घुटने पीछ लिए आई कि उसमें भीड़ तंत्र था सारा रोट ब्लोकेस था आम जनता परिसाम थी लेकिन आपके निएस डियलेट के कोई साथ ही आपके रोट पे नहीं आ सकते हैं चाहे उस तरीका का हम परदर्शन नहीं कर सकते हैं तो हम जो भी यह पॉलिटिकल प्रेशर का भी कारे कर रहे हैं लेकिन इसमें बहुत टाइम ल चाहँगा कि जो लोग कहते हैं कि नियोजित सिक्षक अपने लिये जाता है तो हम पहले बता देना चाहते हैं कि नियोजित शिक्षक फिलहाल इस जज़िमेंट से पूरे क्या पूरा दबा हुआ है एक पत्थर उस पे गिर चुका है तिक है उस पे दबा हुआ अगर किसी सबसे जपने परभाव पड़ेगा तो नियोजीत सिख्छक पर पड़ेगा विप्यसी टीरी वन टीचर पर पर पड़ेगा और तो जिसको पड़ना है उसके तो पढ़ गया सपलमेंटरी वाले उपर पढ़ गया है तो हमें सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है जो भी नियो सुप्रीम कोट जाने के पास हमारे 3-4 पॉइंट है, क्यों हम सुप्रीम कोट जा रहे हैं, सुप्रीम कोट में जो जो बाते जो है, हम लोग दिल्ली जब गए थे, तो वहाँ पे कपिल सिब्बल के जो आरो थे, जो जुनियर वकील थे, उनसे हमने बात किया, हमने सारा प्रो तो जज हमारे वकील सहाब के बातों से प्रभावित होकर के बोला था, कि आप लोग बहुत बिशिष्ट काबिलियत वाले जात्र है, जो दो साल का कोर्स, 18 महीने में पूरा कर लिए, यानि वुस समय हमने जज को कन्वेंस कराया, अपने वकील के माध्यम से, तो सुप्रीम कोट हम लोग जाना चाहते है, TRE2 एवं जो सपलमेंटरी में जिनका रिजल्ट नहीं आया है, उनके सहारे, अब क्यों उनके सहारे जाना चाहते है, इसलिए उनके सहारे जाना चाहते है, कि अगर नियोजी सिक्षन डेरेक्ट जाता है, या BPSC TRE1 वाले डेरेक्ट जाते है कुछ भी उल्टा-पुल्टा फैसला अगर आ जाता है मान के सलिए तो उसमें सारे लोग लपेटे जाएगे इसलिए हम जो है पिटिस्टनर उन्हीं लोग को बना रहे हैं जिन पे कोई परभाव ना पड़े लेकिन हम उनके पीछे चटान के तरीके खड़े हैं इस बात को ध क्रेस क्रेस बहुत हो जो भी पॉइंट छूट गई है जैसे कि वहां के जद साहब ने बोल दिया कि भाई वन टाइम कोर्स है तो वहां पर उसको जवाब देना है कि अभी तक भारत में इसा कोई कोर्स ही नहीं बना है जो वन टाइम है और दूसरी बात कि जो को भी बहुत बड़ा धक्का लगा है यह बात सुननी चाहिए जितने भी सिख्ष संगठन वाले हैं पुराने वाले हम लोग तो दूहजार बाइस वाले हैं लेकिन दूहर चाउदा में जो लोग बहाल हुए थे वह भी परेसान है वह भी करें कि हम सपोर्ट करने के लिए तैयार है सब्सक्राइब इसलिए कि हम लोग भी 125 में पढ़ाते थे लेकिन 6-8 का फोरम भर है और हमारी नौकरी BPSC के थूरू 6-8 में हो गई लेकिन हमें ज्वाइनिंग नहीं दिया गया हमें result नहीं दिया गया चुकि फ्रेस requirement के लिए यह नहीं है तो हम इतना से तो बात कि दम लगा कर लड़ना चाहते हैं तपिल सिबल को वकिल के रूप में रखना चाहते हैं और अपने में जितना च्छमता है वह लड़ना चाहते हैं और हमारे पास हारने के लिए तो कुछ है नहीं अगर आप हारते भी है तो हारने के लिए कुछ नहीं है हमने सब्लूच कर बप्पु सर के बिरोध में एक जो है और यह है वह फलान है टेकान है लेकिन आप सब को पता होगा कि अगर कोई केस जितवाया तो पुषर ही जितवाया अगर किसी को जनकारी है तो पुषर को ही है अगर कोई दिल्ली में जाके डील किया तो पुषर ही किये अगर गांधी मैदान में हर नभिवार को ठंडे कड़ा करती हाद जबादेने वाली ठंड में कोई आता है तो पुषर ही आते है आप रजाया में घुष के वीडियो है उखाली आपको भाड़ता है यह उसाप प्रध्यान नहीं दीजिए उलोग कभी सामने नहीं आएगा उसम जो है इरिटेटिंग एलिमेंट है जो पपु सर के बाधा बाधा डालता है और हमारी परयास यह है कि जल्दी से जल्दी हम जो है हर जीले में हमारी बीपेसी सिख् हम बहुत खड़ाब है तो हम हर जीले वाई जा करके हर ब्लॉक में जा करके सबसे सहयोगरासी मागेंगे जिसको जो कहना है वो कहें और अपना मेरा जो एजेंडा है वो क्लियर बताना है कि आखिर हम सुप्रीम कोट क्यों जा रहे हैं सुप्रीम कोट जाने का मेरा मेन है कि review petition 99.9% लूज कर जाता है लेकिन उसे हमको डरना नहीं है फिर भी हम परयास करेंगे फिर भी हम परयास करेंगे तो परयास करने के लिए हमें fund की बहुत आउ सकता है और fund अगर पूरे बिहार में कोई एक ब्यक्ति जमा करवा सकता है तो हमारी टीम पूसर ही जमा करा सकते हैं और कोई नहीं और आपका कोई फंड लेगा इधर उदर चला जाएगा आप देख लिजिए इतिहास उठा करके किसी भी चीज़ पर विश्वास किया जाता है तो एक वर्ड होता है एक्सपेरियंस तो अगर किसी के पास अभी एक्सपेरियंस है तो पूरे भारत में एक लौता पपुसर के पास ही एक्सपेरियंस है और कोई है आपके बंदा जो जिसका चेहरा कोई जानता हो या दिल्ली में गया या वकिल से मिला है अरे हम तो कहिए तो बीस गोंपी से ल अलिखवाद दिये हैं लेकिन क्या उसका क्या उसका हुआ फैदा कुछ भी आया पॉलिटिकल प्रेशर नहीं है धाक के तीम पात हो गया आपके पास एक ही ऑप्शन है वो है कोट वो है कोट और वो है सुप्रीम कोट उसमें जाकर के फ्रेस बहस कराना और जो लोग कर रहे है कि पपु सर नियोजित सिक्षक के लिए बात कर रहे हैं तो लोग संभल जाए नियोजित सिक्षक पे अगर कोई भी बात आती है तो हम पटना हाई कोट जाएंगे वहां से बड़ा से बड़ा वकील रखेंगे और गोड़ा हाथ लग लेंगे कि सर हमें राहत दे दिया सब कर दिया कि जो पॉइंट वहां छूट गई है उस पॉइंट को हम रखेंगे जो हमारे सीडि सर्मा अध्यक्ष थे उनकी बातों को रखेंगे एना यूस को पाटी बनाएंगे MHRD को party बनाएंगे और उसको बोलेंगे कि तुमने इस advertisement में दो साल क्यों लिखा क्यों ना तुम पे मानहानी का case किया जाए क्यों ना 14 लाग बच्चों का पूरा वारासी वापस कराया जाए क्यों आप ऐसा किये वो सारी चीजों पर बहस होगी और क्यों equality ना हम लोग को दिया जाए क्या यह कहीं उपाय है कि इस degree को कागज का रदी बनाके छोड़ दिया जाए कि इसमें अगर माननीय न्याले से हम दर्खवास्त करना चाहेंगे कि 18 महीने का जो degree कर रहे हैं इसमें हमारी वहां पर जाके डिमांड रहेगी सुप्रीम कोट से पहला नंबर है कि किसी हालत में जीतना है अगर माल लीजे कि नहीं भी जीतने हैं तो फिर भी सुप्रीम कोट से दर्खवास्त करेंगे कि इसको कुछी किसी कारण से कुछ और पढ़ा करके चाहें जो भी तुरू सर करवा सकते हैं इसलिए कि पॉप्पु सर पे हमें भरोसा है हाइए कोट में इन्हों ने जितवाया जिस तरीका से नरेंदर मोधी और राहूल गांधी में चलता है तो नरेंदर मोधी को का है भोट कद्ग देता है वो जानता है कि 15 साली गुजरात में रहा है तब न लड़ा है और जीत भी दिलाया है पपु सर ने केस लड़ा है और जीत दिलाया है इसलिए अगर कोई नेता है अगर कोई दिला सकता है तो पपु सर है और इस मंच से हम एलान करते हैं कि जिन लोग को भी जूटना है या हमारे साथ आना है आप आये गांधे मैदान हमसे मिल हम दो साल से आज जौब कर रहे हैं, हमारे जैसे कितने सिक्षण जौब कर रहे हैं, BPSC TRION में कितने का सेलेक्षन हुआ है, गरीब बच्चे हैं, अगर उनकी नौकरी चली जाती है, तो कही के नहीं रहेंगे, सबने घर बना लिया, कोई बेटी का साधी कर दिया सिक्षक से, कि चलो भाई मेरा दमाज सिक्षक है, बोलिए उस पे कितना खतरा आ जाएगा, कही नौकरी नहीं कर पाएगा, किसी का एज इक्सपैर है, तो सबसे परिसान तो वो है, लेकिन वो सुप्रीम कोट नहीं जा सकता है, अभी इसलिए नहीं जा सकता है, कि उस पे किसी परकार का अभी पेच नहीं आया है, या किसी परकार का ओर्डर अभी उस पे लागू नहीं होता है, अभी सिर्फ और सुप्रीम कोट जा सकता है तो वो टियारी 2 के बच्चे जाएँगे और सपल्मेंट्री वाले जाएँगे और उसी के पीछे हम लोग बहुत मजबूती से खड़ी रहेंगे और सारा चीज हम लोग करेंगे कि कैसे बहस कराना है बहस में कौन कौन से point रखना है कि या तो जीत मिले या फिर उसी में Supreme Court को convince कर लेना है कि क्या ना किया जाए कि इस degree को valid किया जाए अरे भाईया 18 महीने का है 24 महीने होता है तो वहाँ क्या किया जाए NCTE क्या करे कि ये degree valid हो जाए हम लोग Supreme Court से आदेश दिलवाएंगे NCTE को कि भाईया तुम कुछ उपाये निकाल के इन 14 लाग सिक्षकों का भला करो नहीं तो जितनी भी सिक्षी का private school की है वहाँ का जो director होता है उनका सोसन कर रहा है मानसिक सोसन के साथ साथ physical सोसन भी कर रहा है और कह रहा है कि जिस दिन मैं तुम्हें इस अस्कूल से निकाल दूँगा दूसरा अस्कूल वला तुम्हें लेगा भी नहीं इसलिए कि तुम्हारी डिगरी अन्वैलिड हो जाएगी यह डिगरी सिर्फ हमारे अस्कूल के यह तुम यह चीज को देख लो जीतना भी है और उसमें बीच का रास्ता भी तलास करना है इसलिए हम सुप्रीम कोट जा रहे है और फंडिंग का जरुरत है तो अगर फंडिंग कोई ले सकता है पूरे देश में तो वह हैं पपू सर क्योंकि पपू सर के साथ भरोसा भी है विश्वास भी है एक्सपृयरण्स भी है अज़ीत का भी एक्सपृयरण्स के अगर किसी बंदे के पास है तो सामने आया हम उसका स अब्रार करेंगे जो वॉड immersed कर रहये है वह सामने अब बात को द्हान से सुन लिजिए और जितने भी irritating element है उस सब को किनारे लगाई है इसा भदया बेंग है जो आज कल में पैदा हुआ है ठीक है हम लोग इसको जीत के लिए आये हैं तो हमसे अभी हमारे उपर टिका टिपनी करने वाले की बातों पर ध्यान न दे और जो भी question है live के दोराना पाईए पुछिए सा Supreme Court में जाके करेंगे हम जीतने नहीं जा रहे हैं साथ में बीच का रास्ता भी तलासने जा रहे हैं बात याद रखियेगा और दोनों में से एक काम तो होगा इबाद जान लिए हारने के लिए तो हार चुके हैं बस भगमान से दया करना है और वकिल से दया करना है कि हमारा सुनवाई एक बार हो जो एक बार फ्रेज सुनवाई हो गया तो जीत तो लेके रहेंगे अगर जीत में थोड़ा इधर गर भी हुआ अगर निगेटी पॉइंट से तो बीच का रास्ता तो जरूर लेके रहेंगे इस बात को अपियाद रख लिजे इससे कोई नहीं रोक सकता निकल जाईएगा उस दिन छटपटा छटपटा के 20,000 रुपिया दिजिएगा कि भाया नौकरिया हमारा बचा लिजिए ददा बाप माई आउस्व में कुछ नहीं होगा समझ गया है इसलिए स्वयोग रासी में जिससे जितना बने 5,000, 2,000, 8,000 भाया आप दिजिए 500, 100, 200 जो लोग कहते हैं कि पसा मत दिजिए पपु पसा खा जाता है तो आप हमको बताईे कावन आदमी है जो आपका पैसा लेकर केस जीता देगा रहा है कोई माई का लाल तो हमारे सामने खळा हो जा हो जाए हम छमा चाहते हैं अपनी वाड़ी के लिए लेकिन हम प्रेसर में है हम दुख में हैं इसलिए हम दोने मुह साइसा सब्सक्राइब निकल रहा है समझ गया जो लोग कहते हैं कि पपू पैसा खा जाएगा पपू यह और तो भई आईए न सामने ठंधा में आप आईए हमारे हमारा तो जान अटका हुआ है न हमारे जैसे कितने लोगों का जान अब अच्छा है तो जितने नियोजी जो साथी है सिक्षक है वी पैसे टी आरिवन वाले हैं उस खाली रजाई में लुका के देख रहे हैं कि आईशा इसा बात पपू सरकार है लेकिन बेचारे पपू सरकेले आप लोग को कितना समझाएंगे हमेशा हम लोग लाइब आए इसे बढ़िया कोई रोड में दिखाने वाला कोई पपू सर जैसा है तो अब बताईए हम उसका सपोर्ट करेंगे हम पपू सर के सामने उसको लाके बैठाएंगे पपू सर को कहेंगे कि आप सर्था रहे इनको बोलने दीजिए इनको मौका दीजिए हम इनही के रूप में इनहीं को टीम लीडर के रूप में चुल लेंगे लेकिन कोई आये तो भया अब घारवा में टोपी पहन के अरजाई में घूसके भासन देते हैं उससे नहीं नहीं होगा आप आईए हम गया ना डिल्ली में हम पांच दिन रूखे कईसे कईसे वहां रहा जाता है भया जाक अब आईए हमारे टीम से मिलिए हमें जो कमिया है हुँ हमारे मुझ पे कहिए ना हमें जो कमिया हुँ हमारे मुझ पे कहिए सब्सक्राइब कर रहे हैं रिव्यू के लिए इनके रिव्यू तयार है थोड़ा सा थोड़ा साम यह कर लेते हैं क्योंकि देखिए एक सेकंड का वह ज्यादा समय हम नहीं लगया देखिए बाते शुरू हुई सब्सक्राइब करेंगे तुरा इंडिया से तो मतलब नहीं है बात रा दूसरा चीज आप मोरल सपोर्ट का बात एक हम को किये उसमें बात सुनने में आया उकारें कि मोरल सपोर्ट करेंगे मोरल सपोर्ट का क्या करेंगे हम सुप्रीम कोर्ड में मोरल सपोर्ट चलेगा सार आप बताइए कुछ यह सब नहीं चलने वाला बात रहा दूसरा चीज कि आप जिस्ति के लिए लड़ रहे हैं आज आपको लग रहा है कि हम इस विशर पे हम अपने खोर्ट से यह करेंगे कि पिछला बाली है पहले का बाली है उस नोटिफिकेशन को हम लोग रखेंगे क्योंकि हम पहले ही पॉम बरें तो ऐसा बहुत तरह है कि हमारे यहां बिहार में जो भी या तो जो आइन हैं जो लोग उनको आपको जैसा कि याद होगा तो बिटू सर को भी याद होगा कि इस वर फिर दूसरा से कुछ प्राने के लिए कुछ नहीं बचेगा तो इस यह हम लोग जल जल दी समझ जाए हमारे लिए सही होगा लेकिन नहीं समझ रहा है लोग यह जो बोले नरोहित जी कि रजाई में छूट के रजाई में दुबक के और लोग फोन करेगा क्या हो रह है क्या प्लानिंग बन रहा है यह सब जानने से नहीं होगा हां और उन्होंने मुख बत का कि हम लोग पर्टिशन में नहीं जा सकते हैं क्योंकि हम लोग पार्टी नहीं है लेकिन विस्वनाजी तो पार्टी है विस्वनाजी आज हमारे साथ है न जी जब जो भी है वो हम स सामने आ रहे हैं अगर आपमें भी कैपाबिलीटी है आप भी उतने कैलीबर रखते हैं तो आइए सामने ठीक है और जिस दिन बट्रभावित सबसे किए जाएगा नहीं है किसी का प्रशन लड़ाई नहीं है विए क्रशिए को रोके हैं क्या की नहीं आप लोग इसी लडाईटे लिए फंडिंग ले रहा हैं। लेकिन अगर आप वसी मंगाल में अगर उसको हो सकता है कि आपका नोटिफिकेशन माने गए लेकिन हमको उसमें चांसेस नहीं लग रहा नहीं के बराबर है लेकिन मान देते हैं लेकिन वह आपका केवल आपका प्रस्ना लेजेंडा है लेकिन अगर हम लोग जा रहा है तो हम नहीं दिया जा हम लोगा का जाता है की जो हम लड़ाए हां हे तर्फ seront के लिए क्या कर रहे हैं क्योंकि उस ऑडियो में आड तो पूचा गया णिख रिख्र हेल दिये सब्सक्राइब करें तो इस उमिद से आया हूं कि चलो विवेंसर राम की तरह पी तो था सब्सक्राइब तो था ज्यादा नहीं बोलूगा मैं रिवीव को ले करके मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कल एक MPI कोट में केस था आपने देखा होगा किसी में इस बात पर डेट मिल गई कि अरनों गोस्का जो मामला है वहां पर विचारा दिन है इसलिए इस पर डिले किया जा इस पर कोई निर्णा भी नहीं लिया जा अभी जो आप लोग ही बता रहे हैं कि फलानी आदमी हाई कोट जा रहा फलाने जा रह हाई कोट जा रहे हैं कि अगर कोई हाई कोट गया जैसा कि पुपुसर बताये थे तो हमारा जजमेंट उठाएंगे वहां पर लगाएंगे और मिनट नहीं लगेगा लेकिन अगर आपका रिविव लग गया रहेगा आपका वकील हुआ जब बोले गया कि वहां पर जरूरी है नहीं कर रहे हैं उसके लिए मोगा तलास रहा है कैसे मतलब इसको सब्सक्राइब किया जाए इसके लिए यादर जी हैं लाकर संपर्क में लेकिन अब कुछ लोग चाह रहे हैं कि हम यूटूब के खुब धिंडोरा पीटे या औडियो बारल करें वगएरा वगए है कितने बार इसे कौन करते हैं दिन भर में वास्ते अबर में सब जन पराटाइब कि किसी को मालूम नहीं है ठीक है अब पूरा देव से आधि कि हम आपको फंडिंग देते हैं मतलब आपके हैं तो कुछ लोग के अकाउंट भी मांग रहे हैं आपकी पुरा देज फिर साथ देख आई आपका जो हर्थ वह उपए लिए यह बात कर रहे हैं लेकिन दिमाग में शह्कुचित वह चल रही हैं वो लोग यह लेहां हम कर्या हम सोचे हम सोचे कि वहार मर्द्परदेश वाला कि मद्परदैस तो यह कभी नहीं हो सकता है इसको हम एक मंच प्रत्रमाई होगा तो आई व लोग देखे होंगे यादुज भी देखे होंगे तो अगर वह पपुयादु कह रहे थे डेट ले लिजिए हम तो इसी प्रेसर में थे जो प्लिटिकल हो रहा था ड्रामा अभी बीना कुछ किये उतना हो गया था सोची अगर उस दिन हम डेट ले लिए होते तो क्या हुआ हो जो पता हो और क्या हुआ है और बाकी हम पता किये हैं वहां पर उनके बारे में पता लगवाए हैं लोगा है वह पता चला है कि वहां पर जो अल्रेटी वह गए ना उनके लिए लड़ रहा है बाकी से उनको कोई मतलब है नहीं उनके बात से लग रहा था एक बात और बोल रहते हैं कि डिप्लोमा को आप लोग डिगरी बोल रहे हैं हम लोग को समझ में नहीं आ रहा है हो सकता है कि हमारे तरफ का भासा कुछ अलगो हम लोग उसको हम लोग आज तक इतना डिगरी की हैं अपने ले गए अपना डिगरी ले गएक और वह रहां यह लड़का था जो हमको फोन किया था और प्टोन करके बढ़ा महिंसे आप तुम से बात किया था कि सर कर रहा हैं नहीं कर रहे हैं ऐसका दिमाग नहीं ज़िए डिमाग देखे खेल रहा ूंग में पारोन इसको हुआ यून्या唉 और आओ इंडिया क्या धक्त बना दिया पतने किसको ही कि हमको अरे जिसको अध्याशिवाश बन ना बात खतम हो गया हम लो हम आप अप अधलों वह भी बंदा खुस हो जाए कि भाई डिप्लोमा बोल दी यालो यहां पर हमें क्लियर करना चाहेंगे इस सबसे पहले तो पौपु एक ठीचर है हम भी एक ठीचर है धर्मेंदर सर्वी सिक्षक हैं सब लोग सिक्षक हैं हम लोग को सिक्षक का जब सब्सक्राइब नोकरी मरी मिल गया तो हमको नेता बनने की जरुर। जरुबथ है हम सकता है ön is यह ए तो हमको तो वह यहां समाज का कल्यान करना है इसके लिए हम आए हैं और दूसरी बात बताईए कि उस परिवार के घर पे क्या गुजरता होगा उस कंडिडेट के च्छाती पे क्या गुजरता होगा आप सुच नहीं सकते हैं सब फोन करके रोता है कि सर चाहों जो भी हो सर इसी तरीका से वोट से और यह उपहाल करा दिया जाए जब आप उस बात को अजम लगता लोग के लिए वीडियो है वीडियो लंब हुरा है भी टॉचंशलाक में हружाओ लोक से बिघ्र कर रहा कि आप सिर्फ भी हर वालों को बना रहे हैं अदर इस्टेट वालों को नहीं बना रहे है कि बिखार के प्वान्चीत अभ्यार्थी को हम सामिल कर रहे हैं जो बैचारे का रिजल्ट हो गया है और उसकी नौक्री नहीं हो पाई है उनको रोख दिया गया है सरकार के द्वारा लोग सार्य राजके लोगों सब्सक्राला सकते इस बात का ध्यान रखिए और हमारा यह कहना है कि कोई भी उलय जुलुल बात करें को अबिए अजिए करके आपको कन्फूज करने का परियास करें तो आपका जो होसला मजबूत होना चाहिए कोई भी एक audio बाइल कर दे कोई कुछ हो कह दे अज दूसरे कराने पर कर दे जो करा रहा है हमको तो हमको करने जा रहा है उसमें नाम लेकर किसी को आप करें कि यह चोरी कर रहा है करते हैं हैं कि सारे लोग को हम लोग पूरे बहार नहीं पूरे देस का लोग इसमें पर्डीटर बने जितना ज्यादा दो हजर 25 ध्रहेट हैं यह जद लोग बन जाते हैं तो हम लोग हसते खेलते इस बिजाए हम पाएंगे निश्चित तौर पर जीतेंगे हमें पूरा भरुसा दिलाए गया है कि आपको निश्चित बिजाए होगा जी एक चीज में कहा रहा है कि आप वेट करेंगे पत्चीस सो लोगों का वो समय लग जाएगा मेरे हिसाब से जो मेरा हैं उचीत रहेगा कि आप एक किसनर तो डाले दीजिए बाकी लोगों का वेट कीजिए वा पर उनका भी डाल दीजिए पिछे से एकी साथ सबी डालेंगे कि एक कम से कम एक अच्छा मतलब नंबर हो जाए ठीक है जो उतना हमारा टर्गेट उतना नहीं हो पाएगा लिए कि बता नहीं करेंगे कि यह ले रहे हैं कं ल नहीं करेंगे लर taking घर्ण के साथ 7 सिधा साब नगाई आप आप पीछे जूड़ता गया बत समझ रहे ना गांधी हम नहीं है कोई भी गांधी नहीं है इसमें ठीक है ना उनकों भी संगर्ष करना पड़ा और लंबा संगर्ष करना पड़ा आप जान रहे हैं हमारे पास एक प्रोपर अगर फंड नहीं रहेगा आप ही कुछ सोचिए त दोहजार ओचारहजारओ जो भी लोग जब तक हमारे पास एक परियार माल जीजे एक से दोभास का भी हमारे पस कम सकम दोभास कौन पस्ट होना चाहिए ना संICA नहीं ही तो फैन्त फ्रवाइ बंहें हाल होगा कि मम प्योद्ध liखि किसी को पकाड़ कैं उसको जिन्दा बुकि अबर ओर तो हमको जितना है उनका उनका फ़ंड हम रखें कि भाई यह पठना है कि जो बूसीवत आएगा जो भी पर्टिशन बिशरा बना है वो बिहार का ही बना अभी तक दूसरे राजजों का चंद रूम सब्सक्राइब करने का मतलब है कि हमको खुद्रा खुद्रा मत दीजिए आप सिर्फ पर्टिशन बनिये ना जो डिग्री सिर्फ मान करना चाहते वो चंदा के रूप में दे आप जब तक पार्टी नहीं बनेंगे जब तक काम आगे नहीं बढ़ेगा पर्टिशनर बनना जरूरी है आपको जब बहाली जब जहां जहां पर रोका गया है यदि हम वहाँ से जीत के आजाते और लेके आजाते तो उनहीं लोगों को सरकार कोट आदेश देगा कितने लोगों को लेकिन आगी की बहालियां में जब आगे की पहालियां में जबागी को तो लीजबल रहेगा पिछला बार च्रावियुन पुरारी जाजीं मेले थे मिले ते वुरान का वीडी हमारे बार दॉख़ा हुआ है आज एह जको यह जाए ठीक है दंदे दें देकिए आपको बता रहा है वह दो आदमी है विशनाज साथ सुनिएगा पूरा यह प्रोसेस ऑनलाइन हुगा है मगर पतना हाइपोट को दो आदमी ऑफ-लाइन फॉर्म डाला है उनका परिच्छा अलग से हुगा है यह सुरी उन लोग के साथ हुगा है लोग मिलके केस कर दिये अब बाकी लोग को कहते रहे कि भाईया आओ हमारे सब्सक्राइब बनो लोग कई बना दो लोग मिलके केस कर दिये पक्ना हाइप ने अश्पेशल आदेश दिया वह उन दोनों को कि भाई आप दोनों ऑफ-लाइन मूड में अवेद़ कि जिए हम लोग तो बाकी लोग तो आंलेल किये उनको उफ-लाइन तू में क्योंकि तू में भी बेचारे आवेदन करने वाले थे उनको फिर सर्वामा दिया गया है इस वर शबी साथ में असर इस वर इस वर पर्टिशनल उनको देखा थे कि और और लोग जुड़ गया तो इसलिए जरूरी है कि पर्टिशनल बने क्या विश्माजी बोले है अगर आप पिटीशनल नहीं रहते हैं तो आपको बैक डेट से नहीं मिलेगा देखिए अभी बहुत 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 है है इसका इसका तज्विवान तुदार में है पॉपु सर के खुद घर में हमारी सिस्टर पर्टिशनल बनी थी और हम बता रहे हमारी सिस्टर सुपरवाइजर है आकनवाड़ी की और उनको निकाल चालिस लोग आयूंत निकाल दिया था उसमें से आहांतिस यांतिस लोग पर्टिशनल बने आपकी चार लूग नहीं बने बाकी सर्कार लॉप यारा रुपी अ चार साल अगरे अर आश के साथ लोग है ऑलग ये और आज नहीं बनेंगे तो बचुत रहे जांगे जालीजिए आप लाइब है हम लोग बहुत सारा प्रस्म आ रहा है और उस प्रस्म को क्या करना है कि जवाब भी देना जिसे हम लोग तो अपना सारा सब्सक्राइब करना चाहते हैं उनका सवाल का जवाब देना भी हमारा बनता है नेक्स तुनिया रोहितर आपको लाइब लेंगे आंति बार चाहेंगे कि संडे को सर गांदी मैदान में मिटिक रखा गया है जितने भी नियोजी सिचक है ट्यारी वान में है सपलिमेंटरी ट्यारी टू सब लोग पहुंचिए और जो भी नियोजी सिचक पटिशन नहीं बने पटना हाइकूट के लिए और बाकि जो भी सात हैं आईए गांदी मैदान में पटिशन बनिये सहयोग दिजिए और वहां मिटिक रखा गया है अपना विचार दिजिए हमारा विचार लिजिए कैसे लड़ेंगे वो सारा कुछ आप आप देखिए समधिये राइदिजिए यह समय के लिए कर दिए सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब कर दो दुसरे राज से भी लोग आना चाहते हैं असाम से और कहीं और साना चाहते तो आपका स्वागत है आईए और आके अपना वहां पे सारा बात और यह आंती बार का रहें यह लड़ाई पूरे देश का है ना की बिहार का है जो भरम फैला रहे हैं कि प बिहार की लड़ा जा रहा है उसको कान खोलके सुन ले तुम बरम मत फालाव याद पुराद देश को अधर की स्थिति में अभी और इसको किसी तरह हम लोग जीत दिलाना है हम हम लोग काम लिस बेना उठाया है और हम लोग जीतेंगे जीटेंगे जी पीटू सर गौध्धन प्रवाज सर गुटनाइट गुटनाइट